Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin fashion designer. दोस्तों, जैसा कि आपको दिख रहा होगा, ये मेरी बेटी है और मेरी बेटी ने पहनी हुई है एक dhotisalwar। इसका लुक आपको मैं दिखा देता हूँ, पहले पूरा लुक देखें, उसके बाद दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कैसे इस dhotisalwar को हमने बनाया है। ये देखिए, ये dhotisalwar का पूरा लुक है। ये फ्रंट से बैठे, इसको थोड़ा ऐसा करो, ये देखें पूरा धोती वाला लुक आपको नज़र आ रहा होगा। और इसका मैं पीछे से भी लुक आपको दिखा देता हूँ। ये देखें, ये देखिए पूरा धोती वाला लुक है। और दोस्तों ये जो dhotisalwar हमने बनाई है मात्र डेढ़ मीटर कपड़े में बनाई है और आठ से दस साल के बच्चे के लिए डेढ़ मीटर कपड़ा सफिशिएंट होता है। तो dhotisalwar जो होती है दोस्तों कैसे बनती है ये तो आपको आज की वीडियो में सीखने को मिल ही जाएगा। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि अगर आप घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके पूरे कोर्स की आप डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स, बच्चे की dhotisalwar बनाने के लिए ये जो मेरे पास फैब्रिक है टोटल, अगर इसकी लंबाई की बात की जाए तो टोटल मैंने डेढ़ मीटर कपड़ा लिया है। और इसकी जो विड्थ है यानी इसका जो अर्ज है वो नॉर्मल जितना कपड़ा होता है बयालीस इंच का इसका अर्ज है। तो सबसे पहले आपको कपड़े को करना क्या है, ये देखिए पूरा एक डेढ़ मीटर कपड़ा है, इसको आप इस प्रकार से फोल्ड कर लें। ये देखिए इसको मैंने फोल्ड कर लिया, आप देख सकते हो ये मैंने इसको फोल्ड कर लिया है। अब दोस्तों इस तरह से फोल्ड करने के बाद बहुत ही आसान तरीका आपको एक करना है, आपको बनाना है एक ट्रायंगल, और ट्रायंगल से ही इसकी जो dhotisalwar वाली शेप आएगी। तो दोस्तों इस तरह से कपड़े को फोल्ड करने के बाद आप देख सकते हो मैंने कैसे इसको फोल्ड करा है। अब आपको करना क्या है, ये देखिए इधर से आपको दो पल्ले उठाने हैं। ये देखिए ये जो किनारे वाले हिस्से है ना, आप देख सकते हो, इधर से इन दोनों को उठाना है और उठाकर आपको इसे इस प्रकार से, ये देखिए जैसे इसको मैं कर रहा हूँ इस प्रकार से आपको रखना है। तो मेरा कहने का जो मतलब वो ये है कि सिर्फ डेढ़ मीटर कपड़े में ही एक आठ से दस साल की बच्ची के लिए dhotisalwar बन जाएगी। और कपड़े को कैसे सेट करना है वो मैंने आपको बता दिया है। अभी मैं आपको दोबारा बता देता हूँ। ये देखिए कपड़े को पहले पूरे डेढ़ मीटर कपड़े को आपने इस प्रकार से फोल्ड करना है जैसे इसको मैंने किया, ठीक है। किनारी वाले हिस्से ये आप देख सकते हो मैंने नीचे रखे। इसके बाद ये जो दोनों पल्ले, दोनों पल्लों को उठाना है और इसे आपने इस प्रकार से रख लेना है। ये देखिए इस प्रकार से कपड़े को सेट करने के बाद अब दोस्तों इसमें जो मार्किंग करनी है, तो मार्किंग करने के लिए जो सबसे पहले हमें जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी तो मैं आपको बताता हूँ वो है मेज़रमेंट। तो इसमें जो मेज़रमेंट मैं आपको बताता हूँ, जब आप dhotisalwar का नाप लेते हो तो केवल आपको तीन मेज़रमेंट की ज़रूरत होती है। तो तीन मेज़रमेंट कौन-कौन से हैं दोस्तों? जो पहला मेज़रमेंट है वो है लंबाई। तो इसकी लंबाई जो मैं आपको बताता हूँ वो है अट्ठाईस इंच, ठीक है। दूसरा है कमर, कमर है इसकी बाईस इंच। और जो तीसरा मेजरमेंट है दोस्तों वो है हिप साइज, हिप साइज जो है वो है अट्ठाईस इंच। तीन मेजरमेंट मैंने लिए हैं टोटल। अब दोस्तों ये तीनों मेजरमेंट के अकॉर्डिंग आपको कटिंग कैसे करनी है देखिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, ये नीचे से, नीचे से आपको लगभग दो इंच छोड़ देना है। ये देखिए एक निशान लगाना है दो इंच पे, दो इंच आपको छोड़ देना है। ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ टोटल कितना ही है, लगभग ये दो इंच है। अब ये दो इंच मैंने क्यों छोड़ा है, एक्चुअली दोस्तों जो धोती होती है, जो जेंट्स लोग जो धोती पहनते हैं, पहनने के बाद को थोड़ी सी ऊपर की तरफ खिंचती है, तो इस वजह से लंबाई कम ना पड़ जाए तो दो इंच आपको यहाँ से एक्स्ट्रा रखना है। अब ये जो मैंने सीधा निशान लगाया है इस जगह से आपको धोती की लंबाई लेनी है। लंबाई कितनी, अट्ठाईस है। तो ये देखिए इस प्रकार से अट्ठाईस इंच पर निशान लगाता हूँ मैं।
ये टोटल अट्ठाईस इंच आ रहा है इस जगह पर, आप देख सकते हो, ठीक है। लेकिन दोस्तों इसमें हमने क्या है कि ऊपर बेल्ट और लगानी है दो इंच की, जिसके अंदर पूरी इलास्टिक यूज़ करेंगे। तो दो इंच की जो ऊपर इसमें बेल्ट लगेगी तो दो इंच ऊपर यहाँ से आप कम कर लें, क्योंकि वो बेल्ट अलग से लगेगी। ये देखें यहाँ से दो इंच मैंने कम कर लिया। अब ये जो दो इंच वाला निशान है दोस्तों, इस निशान को आपको बिल्कुल सीधा लेके जाना है इस तरह से, देखें बिल्कुल सीधा इसको इस प्रकार से ले जाएं। अब आपको अगला काम क्या करना है, अगला काम कुछ नहीं करना, बहुत आसान है। ये जो निशान मैंने लगाया है इसी निशान पर आपको कर लेनी है कटिंग। ये देखें ये मैंने कटिंग कर ली है। अब बात करते हैं दोस्तों इसके आसन की, यानी कि इसका जो क्रोच एरिया है, क्रोच एरिया आपको कैसे इसका बनाना है, कैसे आपको निकालना है। तो दोस्तों क्रोच एरिया के लिए आपको इस जगह से आपको आसन इसका निकालना होगा। तो आसन निकालने का फार्मूला क्या है, जब कोई छोटा बच्चा होता है दस साल तक का, उसका जो आसन तैयार होता है वो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों दस इंच का होता है। तो दस इंच का आसन कैसे बनेगा कि दो इंच तो ऊपर इसमें लास्टिक लग जाएगी या फिर जो बेल्ट लग जाएगी, दो इंच ऊपर निकाल दें और यहाँ से दस इंच पे एक निशान लगा दें। ये देखिए ये दस इंच पे आपको एक निशान लगाना है और यहाँ से जो आपको गोलाई देनी है वो देनी है दो इंच की। ये देखिए इस प्रकार से, ये इस प्रकार से दो इंच की जो गोलाई देनी है, तो इस गोलाई वाली जगह पे आपको इस प्रकार से कटिंग करनी है। तो ये इसका क्या निकल गया, आसन निकल गया। कुल मिला के यहाँ से लेकर यहाँ तक जो मैंने नाप लिया वो लिया मैंने आठ इंच का, दो इंच ऊपर इसमें बेल्ट लगेगी, उसके अंदर लास्टिक लग जाएगी, तो टोटल दस इंच ये तैयार हो जाएगा। तो आसन इसका निकल चुका है। अब इसके बाद दोस्तों बात करते हैं इस साइड से। ये देखें ये जो जगह है ना, ये जो कॉर्नर आपको दिख रहा है, यहाँ से बिल्कुल सीधा आपको हल्का सा कट करना है, इसको सीधा नहीं रखना कॉर्नर को, यहाँ से आपको कट कर देना लगभग डेढ़ इंच का। ये देखिए इस प्रकार से इसको मैंने कट कर दिया है। अब रही बात नीचे पैर की, यानी इसकी जो मोहरी है, छोटे बच्चे का जो पैर का साइज़ होता है ज़्यादा बड़ा नहीं होता, तो आपको यहाँ से ज़्यादा नहीं, सिर्फ और सिर्फ ये पाँच इंच का एक निशान लगाना है बस। पाँच इंच का जो ये रहेगा पैर में डालने के लिए बिल्कुल सफिशिएंट रहेगा। तो ये जो पाँच इंच वाली जगह यहाँ पर एक निशान लगा रहे और आप देख सकते हो यहाँ पर तो किनारी है, ऊपर के दो पल्ले किनारे वाले हैं, लेकिन नीचे से बंद है, तो नीचे वाले पार्ट को आप यहाँ से कट के अलग कर लें। और ये जो पाँच इंच वाला जो निशान है दोस्तों, यहाँ पर आपको एक कट लगा लेना है इस प्रकार से, ताकि अंदाज़ा रहे कि कहाँ तक हमने इसको फोल्ड करना है। तो फ्रेंड्स dhotisalwar के नीचे वाले पार्ट जो है दोनों कट चुके हैं। अब हमें काटनी है इसकी बेल्ट। अब दोस्तों बेल्ट की कटिंग आपको कैसे करनी है, देखिए जो बचा हुआ कपड़ा है ना, आप देख सकते हो, इसको मैंने इस प्रकार से कर लेना है डबल, ठीक है। ये देखिए इसको मैं डबल कर रहा हूँ और आपको कितनी बड़ी बेल्ट लेनी है वो मैं आपको बारीकी से बताता हूँ। उसके लिए ज़रूरत पड़ती है हिप साइज़ की। हिप साइज़ दोस्तों इसका अट्ठाईस है, तो अट्ठाईस का आधा कितना होता है, अट्ठाईस का आधा होता है चौदह। तो इस जगह से आप एक निशान लगा लें चौदह इंच पे, ये चौदह इंच, और इसके अलावा आपको चार इंच एक्स्ट्रा लेना है। ये चार इंच यहाँ से मैंने एक्स्ट्रा ले लिया है। कितना हो गया टोटल यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये, ये हो गया अट्ठारह। और नीचे का कपड़ा साथ में जॉइंट है इसके, ये देखिए इसको मैंने ऐसे कैसे फोल्ड कर रखा है। और रही बात इसकी चौड़ाई की, तो बेल्ट की चौड़ाई आपको लेनी है पाँच इंच। ये देखिए, अब आप सोचोगे पाँच इंच चौड़ाई इसकी क्यों ली है, तो दोस्तों पाँच इंच चौड़ाई मैंने इसलिए ली है क्योंकि जब इस बेल्ट को मैं लगाऊंगा तो आधा आधा इंच तो इसका मार्जिन चला जाएगा फोल्डिंग में, और जो बेल्ट तैयार बचेगी हमारी दो इंच बचेगी। वो कैसे अभी दिखाता हूँ मैं आपको, पहले इसको कट कर लेता हूँ।
तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये जो बेल्ट है ना, आपको दिखा रहा हूँ मैं इस प्रकार से। अब इस बेल्ट को जब हम अटैच करेंगे ना इस प्रकार से डबल होकर, तो इस प्रकार से जब सिलाई में चली जाएगी तो तैयार जो बचेगी वो दो इंच ही बचेगी। तो बेल्ट की भी कटिंग मैंने कर ली है। तो दोस्तों कटिंग तो बहुत आसान है, अब मैं आपको बता दूँ इसकी सिलाई हमें कैसे करनी है। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको दिखाता हूँ कि dhotisalwar की आपको स्टिचिंग करनी कैसे। सबसे पहले ये देखिए, dhotisalwar के दो पार्ट्स हैं, आप देख सकते हो, एक ये वाली लेग हो गई, एक ये वाली लेग हो गई। अब करना क्या है आपको, सबसे पहले आपको ये देखो जो साइड वाला जो मैंने कट लगाया था ना, ये वाला जो डेढ़ इंच वाला कट लगाया था, इसको पहले आपने बंद करना है। एक सिलाई आपको इधर लगानी है और इसी प्रकार से एक सिलाई आपको इधर लगानी है, जो कि बिल्कुल आसान है, बस सीधी आपको सिलाई लगानी है। ये सिलाई लगाने के बाद दोस्तों फिर मैं आपको बताऊंगा किसमें किस तरह से इसमें प्लेट्स हमने लगानी है, कैसे बेल्ट को अटैच करना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, इधर मैंने सिलाई लगा ली है और इसी प्रकार से इधर मैंने सिलाई लगा ली है। अब कुल मिला के आपको इस इस गणित को समझना होगा कि इसके अंदर प्लेट्स या फिर बेल्ट को कैसे अटैच करना है। तो उसके लिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए इसकी बेल्ट, आप मेरे पास देखें ये जो बेल्ट है, बेल्ट की टोटल आपको देखनी है कितनी लंबाई है। यहाँ से लेकर यहाँ तक जो बेल्ट की लंबाई दोस्तों वो है छत्तीस इंच। अब छत्तीस का आपको करना है एक चौथाई, वो कितना होता है नौ, नौ चौक छत्तीस। अब इसी प्रकार से दोस्तों जो इसमें नौ का जो गणित है, जितनी भी बड़ी आपकी बेल्ट हो, मान लो किसी की बेल्ट अगर चालीस इंच है तो चालीस का एक चौथाई कितना बनता है, चालीस का एक चौथाई बनता है दस। तो दस इंच के दायरे में आपको प्लेट्स लगानी है। अब प्लेट्स कैसे लगानी है, कहाँ तक लगानी है, ये देखिए, ये जो सिलाई लगाई दोस्तों, इस गणित को थोड़ा समझ लेंगे तो सारे कन्फ्यूजन दूर हो जाएंगे। किसी भी साइज़ की dhotisalwar आप बना सकते हो। ये देखिए इस प्रकार से इसको उठाएं, ठीक है। अब यहाँ से आपको प्लेट स्टार्ट करनी है और नौ इंच तक ये जो सिलाई लगाई ना मैंने, ये वाली, ये सारे कपड़े को आपने नौ इंच में कवर करना है, क्योंकि जो टोटल बेल्ट है वो है हमारी तैयार, वो है छत्तीस, और छत्तीस का आधा होता है अट्ठारह और अट्ठारह का आधा होता है नौ। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो सेंटर वाला जो पॉइंट मैंने सिलाई लगाई है, आपको इसमें प्लेट्स लगानी है। तो फ्रेंड्स प्लेट आपको लगानी कैसे है ये देखिए, सबसे पहले आपको एक निशान लगाना इस जगह पे, ये जो क्रोच एरिया ना, यहाँ से आपको दो इंच छोड़ देना है। ये देखिए आपको दिखा देता हूँ मैं, दो इंच का एक मैंने निशान लगाया यहाँ पर, दो इंच छोड़ देना है। और जो आपको प्लेट्स लगानी है इस तरह से, देखिए यहाँ से आपको प्लेट स्टार्ट करनी है और प्लेट का मुंह आपको रखना है इस तरफ। ये देखिए इस प्रकार से आपको प्लेट लगानी है। और ये जो प्लेट लगानी है आपको, इसका कोई फिक्स फार्मूला नहीं है, आप चाहे एक इंच की लगाओ चाहे डेढ़ इंच की लगाओ, बस ये है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो सेंटर वाला जगह है ना, जो डेढ़ इंच की वाली जगह है, आपको पूरा इसको कवर करना है नौ इंच के अंदर। ठीक इसी प्रकार से फिर जब आप इधर प्लेट लगाओगे तो ये जो प्लेट है आपका, इनका मुँह आपको इस तरफ रखना है। ये देखें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ, पहले इधर से समझा देता हूँ। ये देखिए आपको इस प्रकार से प्लेट उठानी है, ठीक है। ये देखें ये हो गई पहली प्लेट, ठीक है। ये जो दो इंच वाली जगह है ना, यहाँ पर आ जाएगी इस प्रकार से ना, ये पहली प्लेट हो गई। इसके बाद दूसरी, फिर तीसरी, फिर चौथी, फिर पांचवी, इस तरह करते करते आपको पूरा जो कपड़ा है नौ इंच के दायरे में कवर करना है। और उसके बाद जब जब ये प्लेटें आप इस तरफ से लगाओगे ना, तो जब इधर से प्लेट लगाओगे तो इनका प्लेटों का मुंह आपको इस तरफ करना है, यानी प्लेटों का जो मुंह है आपको आमने सामने रखना है। ऐसा नहीं कि जो सारी की सारी प्लेट एक तरफ ही डाल दो, उससे क्या धोती वाला लुक आपका नहीं आएगा। तो दोस्तों ये कैसे होगा सारा का सारा प्रोसीजर, नौ इंच के अंदर कैसे कवर करना है, नौ इंच इधर से, नौ इंच इधर से। इसके बाद जब आप दूसरे वाले पार्ट में प्लेट लगाओगे, ये वाले देखिए, इसका भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें, ये जो डेढ़ इंच वाली जो जगह है यहाँ पर मैं सिलाई लगा रखी है। अब जब आप इसमें प्लेट लगाओगे तो इसका भी सेम वही फार्मूला होगा। यहाँ से दो इंच में एक निशान लगाना है आपको, जो प्लेट्स लगानी है इस तरह से लगानी है। इन प्लेटों को पूरा नौ इंच में कवर करना है यहाँ तक, ठीक है। नौ इंच इधर से और नौ इंच इधर से, यानी जो टोटल चारों पार्ट हो जाएंगे नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह, नौ तीन सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस, छत्तीस इंच के अंदर पूरा का पूरा जो आपका प्लेट एकदम इसमें एडजस्ट हो जाएंगी। उसके बाद बेल्ट आसानी से लग जाएगी। लेकिन सबसे पहले दोस्तों इसमें प्लेट्स लगानी कैसे हैं उसके लिए मैं आपको लेके चलता हूँ मशीन पर। तो फ्रेंड्स प्लेट्स आपको लगानी कैसे, ये देखिए आपको जो पहली प्लेट लगानी है, जो मैंने निशान लगा ना दो इंच का, ये दो इंच की दूरी से आपको प्लेटों को स्टार्टिंग करनी है। ये देखें, और ये पहली प्लेट जो मैंने लगा दी है और बिल्कुल अंदाजे से ही लगाई है, कोई सटीक फार्मूला इसका है नहीं। बस ये कि सारे के सारे कपड़े को कहाँ तक कवर करना है, ये जो उसका जो सेंटर वाली जो जगह है ना, ये वाली जो मैंने डेढ़ इंच पे सिलाई लगाई है, यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको नौ इंच के दायरे में सारे के सारे कपड़े को एडजस्ट करना है। और देखें प्लेट्स लगेंगी कैसे, ये देखें बीच बीच में चार पांच जब प्लेट लगा लेंगे तो हम एक बार नाप लेंगे, इसका मेजरमेंट करेंगे कि नौ इंच में पूरा हो रहा है कि नहीं हो रहा, उसी हिसाब से फिर हम इसमें प्लेट्स लगाएंगे। तो फ्रेंड्स एक बार मेजरमेंट कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ से लेकर और यहाँ तक, यानी कि जो इसका जो सेंटर जो पॉइंट है, ये जो मैंने डेढ़ इंच वाली जगह पे सिलाई लगाई थी ग्यारह इंच है और हमें चाहिए कितना, नौ इंच। तो यानी कि इसमें एक प्लेट और डल जाएगी आसानी से। ये देखिए इस प्लेट को मैं यहाँ पर लगा देता हूँ और उसके बाद इसको हम नाप के देखते हैं ये आ रहा है कि नहीं आ रहा नौ इंच में। ये प्लेट मैंने लगा दी है और एक बार इसको मैं नाप के देख लेता हूँ यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो फ्रेंड्स ये बिल्कुल फिक्स आप देख सकते हो, ये आ रहा है टोटल सवा नौ। तो कोई बात नहीं, अगर सवा नौ या आधा इंच का कोई फ़र्क पड़ जाए तो आप एक प्लेट को उधेड़ कर उसको थोड़ा भारी कर लें, यानी थोड़ी हैवी कर लेते हैं प्लेट को, ये पूरा आपका नौ इंच के में कवर हो जाएगा। देखें तो फ्रेंड्स ये जो लास्ट वाली प्लेट थी इससे क्या है कि आधा इंच ये थोड़ा बढ़ रहा था, साढ़े नौ आ रहा था, इसको थोड़ा सा मैं भारी कर देता हूँ प्लेट को। ये देखिए इसको इस प्रकार से मैंने कर दिया है। और प्लेट को लगाने से पहले ही आपको मैं दिखाता हूँ नाप के अभी आ रहा है कि नहीं आ रहा। ये देखिए यहाँ पे नौ इंच है बिल्कुल फिक्स, और इधर देखते हैं इंच टेप आ रहा है कि नहीं आ रहा। आप देख सकते हो ये थोड़ा सा बड़ा है तो इसको हल्का सा हम और भारी कर लेंगे प्लेट को ताकि बिल्कुल फिक्स ही आए। ठीक है, ये बिल्कुल सेंटर पॉइंट है इसका, आप देख सकते हो। और इसको मैं प्लेट को थोड़ा मैंने भारी कर लिया है और अब मैं आपको इसको आपको नाप के दिखा देता हूँ अब ये नौ इंच है कि नहीं। और आप देख सकते हो दोस्तों इस समय बिल्कुल फिक्स ये नौ इंच आ चुका है। तो आपको नौ इंच के दायरे में पूरे कपड़े को एडजस्ट करना है। अब इसी प्रकार से दोस्तों ये जो प्लेट मैंने लगाई है, अब ये प्लेटों का जो मुँह इस तरफ है, लेकिन अब जो आपको प्लेट्स लगानी है इनका मुँह आपको इस तरफ करना है। देखिए बिल्कुल सेंटर पॉइंट है, ठीक है, इनका मुँह आपको उस तरफ करना है। और ये देखें अब इस सारे कपड़े को आपको भी नौ इंच में ही इसको कवर करना है।
तो फ्रेंड्स इस चीज़ का आपको ख्याल रखना है, ये जो सेंटर वाली जगह है ये देखिए, इसको एक बार यहाँ से नाप लेते हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये टोटल कितना आ रहा है, ये आ रहा है साढ़े ग्यारह, हमें चाहिए कितना नौ, और प्लेट हमें लगानी है केवल यहीं तक, यानी कि दो इंच के इस दो इंच जो कपड़ा इधर से हमको छोड़ लेना है। और इसको इस प्रकार से उठाते हैं और ये देखिए इसमें एक लास्ट प्लेट लगा दूंगा मैं और ये पूरा का पूरा नौ इंच में कवर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से जब आप प्लेट्स लगा लेते हो, आपको मैं दिखा देता हूँ ये पूरा का पूरा इसका क्या इसका लुक आपको नज़र आएगा, बिल्कुल धोती वाला आपको लुक नज़र आ रहा होगा। इसको एक बार इस प्रकार से मैं बिछा के दिखाता हूँ ताकि आपको बिल्कुल क्लियरली समझ आ सके। ये देखिए ये इसका नीचे पैर वाला हिस्सा है, इधर हम इसमें पैर डालेंगे और ये साइड वाला पोर्शन है। इसी प्रकार से दोस्तों आपको दूसरे वाले पोर्शन में भी प्लेट्स लगा लेनी है। देखिए जैसा कि इसमें मैंने लगा ली है, आप देख सकते हो। अब इसके बाद दोस्तों प्लेट जब लग जाती हैं, प्लेट लगाने के बाद अब इसमें क्या करना है आपको, अब इसमें दोस्तों आपको प्लेट लगाने के बाद जो काम करना है वो करना है इसमें नीचे वाली सिलाई का। ये देखिए इस कपड़े को ना ऐसे फोल्ड कर लें, उल्टा कर लें दोनों ही तरफ से। ये देखिए इसको मैंने इस प्रकार से फोल्ड कर लिया, उल्टा कर लिया है। अब आपको करना क्या है, अब आपको दोस्तों इसमें सिलाई लगानी है ये वाली, ये जो कट है ना जिसमें पैर डाला जाएगा, यहाँ से आपको सिलाई की स्टार्टिंग करनी है और सिलाई को बिल्कुल सीधा लेकर आना है क्रोच एरिया तक, बिल्कुल सीधा। इसी प्रकार से एक सिलाई आपको इधर लगानी है, ठीक है। ये सिलाई लगाने के बाद दोस्तों फिर हम इसका क्रोच एरिया जोड़ेंगे। क्रोच एरिया कैसे जुड़ेगा, पहले ये सिलाई लगा लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये सिलाई मैंने लगा ली है। अब इस सिलाई को लगाने के बाद आप चाहें तो पहले इसको भी फिनिश कर सकते हो। नीचे का काम बिल्कुल आसान है, जैसे हम सूट के चाक फोल्ड करते हैं उसी प्रकार से इसको फोल्ड करना, जो कि बिल्कुल ही आसान है। ये देखिए आपको नीचे जो ये कॉर्नर है ना, ये कॉर्नर, इस कॉर्नर से सिलाई की स्टार्टिंग करनी है। कैसे स्टार्टिंग करनी है आपको, इसे ऐसे कैसे फोल्ड कर लेना है। ये देखें इसको मैं फोल्ड करूँगा और यहाँ से सिलाई स्टार्ट करूँगा और सिलाई यहीं पर आकर आपकी ख़त्म हो जाएगी। कैसे, ये देखिए इसको यहाँ से ला के फोल्ड करेंगे, इसको इधर से यूँ निकालेंगे जैसे सूट के हम चाक फोल्ड करते हैं, और सिलाई वापस आके यहीं ख़त्म हो जाएगी। ये सिलाई लगा के मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से सिलाई मैंने लगा ली है, जो कि बहुत ही आसान है। इसमें करना कुछ नहीं होता, बस एक जगह से आप सिलाई की शुरुआत करते हो, ये सिलाई इस प्रकार से घूम के आती है और इधर ख़त्म हो जाती है। दोनों ही पार्ट में आपको इस प्रकार से सिलाई लगा लेनी है। अब इसके बाद दोस्तों जो मेन काम है वो है इसका क्रोच एरिया। क्रोच एरिया जोड़ना बिल्कुल आसान है। एक पल्ला इधर से उठाएँ, एक पल्ला इधर से उठाएँ, इन दोनों को आपस में इस प्रकार से पकड़े और आपको यहाँ से सिलाई शुरुआत करनी है। देखें यहाँ से सिलाई की जो आप शुरुआत करोगे, आधा इंच का मार्जिन लेते हुए इस सिलाई को आपको लगाना है। और ये जो सेंटर है इसका आप देख सकते हो, ये सेंटर से सेंटर इसका मिल जाएगा इस प्रकार से। और इस सिलाई को आपको लगाना कैसे है, बहुत ही आसान है, जो कि मैंने आपको बता ही रहा हूँ। इस सिलाई को आप किधर से भी स्टार्ट कर सकते हो, चाहे इधर से या फिर आप चाहे इसको इधर से स्टार्ट कर सकते हो। और दोस्तों एक चीज़ का और याद रखना है आपको, जब आप ये सिलाई लगाते हो तो सिलाई लगाते समय आपको थोड़ी एक तरफ से लगभग ढाई तीन इंच जगह छोड़ देनी है, क्योंकि दोस्तों बेल्ट लगाने में आसानी रहती है। तो किधर से भी स्टार्ट कर लें, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सिलाई पहले मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ।
तो फ्रेंड्स क्रोच एरिया की सिलाई मैंने लगा ली है, एक तरफ से पूरी कंप्लीट कर ली है और एक तरफ से मैंने थोड़ा सा इसमें जो है गैप छोड़ा है। अब दोस्तों इतना गैप छोड़ने का कारण क्या है, ये देखिए आप देख सकते हो मेरे पास बेल्ट है और ये बेल्ट इसके साथ बिल्कुल बराबर आएगी। ये देखिए आपको बेल्ट कैसे लगानी है, इसको इस प्रकार से रखेंगे, ठीक है, आप देख सकते हो बेल्ट को रखना है बिल्कुल सीधा, ठीक है, और इसके ऊपर आपको रखना है इस सलवार को। ये देखिए इस प्रकार से रखेंगे सलवार को, सीधी सिलाई लगानी है आपको, एक पैर की सीधी सिलाई लगानी है। उसके बाद ये जो बेल्ट होगी दोस्तों इस प्रकार से पलट के बाहर की तरफ आ जाएगी। ये पहले बिल्कुल सीधी सिलाई लगा लेते हैं, उसके बाद इसका अगला प्रोसीजर बताते हैं। तो फ्रेंड्स सिलाई लगाने के बाद आप देख सकते हो बेल्ट इसके अंदर पूरी कंप्लीट आ चुकी है। अब इस बेल्ट को जो मैंने इसको अटैच किया है, अब इसमें जो अगला काम है वो क्या है, जो कि बिल्कुल आसान है। जैसे हम सलवार के ऊपर नेफा फोल्ड करते हैं या फिर बेल्ट जब फोल्ड करते हैं, जब बेल्ट को अटैच करते हैं उसमें एक जगह बनती है ना, उसको फोल्ड करने के लिए इसमें चाहे आप नाड़ा डालो चाहे इलास्टिक डालो, तो इसको आपने आधा इंच इधर से फोल्ड करना है और इसे इस प्रकार से फोल्ड करते हुए ये देखें, जब आप सिलाई लगाओगे तो सारी प्लेट्स इसकी आपकी इस प्रकार से आ जाएंगी और बिल्कुल आसान तरीके से सीधी की सीधी ये सिलाई आपकी लग जाएगी। और दोस्तों सिलाई लगाने के बाद फिर इसके अंदर हम लास्टिक को डालेंगे। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप देख सकते हो ये जो सिलाई है मैंने पूरी की कंप्लीट कर ली है, यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा बेल्ट का जो नेफा है इसको मैंने इस प्रकार से फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद दोस्तों अब इसमें अंदर जो मेन काम है वो है लास्टिक को लगाने का। तो लास्टिक कैसे आपको लगानी है, बिल्कुल ईजी है दोस्तों। जो भी कमर होती है, जैसे कि आपको पता है बच्चे की मैं बना रहा हूँ ये, और उसकी जो कमर वह मात्र है बाईस इंच। ये देखिए आप देख सकते हो ये जो लास्टिक है टोटल है ये बाईस इंच कमर देखते हैं कहाँ पर आ रही है। तो बाईस इंच दोस्तों जो कमर है वो आ रही है यहाँ पर। लेकिन जब भी आपने लास्टिक लगानी है तो कमर का जो भी साइज़ होता है उससे तीन इंच आपको लास्टिक कम लेनी है। तो बाईस में से तीन कम कर देंगे तो कितना बनेगा, उन्नीस इंच। तो आपको उन्नीस इंच की लास्टिक को लगाना है। तो उन्नीस इंच पे इसको मैं करूँगा कट, इस प्रकार से कट कर दिया। अब लास्टिक लगाना बिल्कुल आसान है, आपको लेनी एक सेफ्टी पिन, और सेफ्टी पिन की मदद से दोस्तों इस लास्टिक को आपने इस छोर से डालना है, ठीक है, और दूसरे छोर से इधर से आपको निकाल लेना है। तो फ्रेंड्स लास्टिक को इस प्रकार से आर पार मैंने कर लिया सेफ्टी पिन की मदद से। अब आपको करना क्या है, इस लास्टिक को ऐसे कैसे यहाँ से पकड़ते हुए एक सीधी सिलाई इधर लगानी है और सेम इसी प्रकार से इस लास्टिक को आपने पकड़ते हुए सीधी सिलाई इधर लगा लेनी ताकि लास्टिक इधर से भी अटैच हो जाए और अपनी जगह से हिले नहीं। है देखिए इस प्रकार से पकड़ें और सीधी सिलाई लगा दें। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से देखिए लास्टिक इसके अंदर पूरे आसानी से फिट हो चुकी है, आप देख सकते हो। ये देखिए क्योंकि इधर से मैंने जो सिलाई लगा दी है ताकि लास्टिक इधर से इधर भागे नहीं। अब दोस्तों इसके अंदर आपको क्या करना है, लास्टिक अंदर भी ना घूमे इसके लिए आपको सेंटर में लगानी है बिल्कुल सिलाई, जो कि बहुत आसान है। ये सिलाई लगा लेता हूँ मैं, आपको बताता हूँ कि सिलाई को कैसे लगाना है। उसके बाद दोस्तों लास्ट फाइनल इसमें ये वाली सिलाई रह जाएगी, उसको भी मैं आपको बताऊँगा कैसे लगेगी। तो फ्रेंड्स जब भी आपने सेंटर की सिलाई लगानी है, जब आपको लास्टिक को अटैच करना है तो देखो सुई को बिल्कुल बीचों बीच रखना है और इसके बाद इस कपड़े को खींचना है। ये देखिए जैसे इसको मैं खींच रहा हूँ इस प्रकार से खींचने से दोस्तों क्या होता है कि जो गैदर्स हैं और गैदर्स आपको इस तरफ करनी है और जब लास्टिक खींचोगे तो बहुत अच्छे तरीके से आपकी लास्टिक आएगी, फिनिशिंग आएगी। और सिलाई लगाते समय पीछे से आपको कपड़े को खींचना है, ये देखें इस प्रकार से।
तो फ्रेंड्स इस प्रकार से लास्टिक है जो अंदर भी सेट हो जाती है, घूमती नहीं है लास्टिक, और जो कि बहुत आसान इसी प्रकार से पूरे में आपको लास्टिक लगा लेनी जैसे मैं इसमें लगा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स अब इसमें रह गई फाइनली एक सिलाई जो मैंने क्रोचे की सिलाई अधूरी छोड़ी थी, अब इसी सिलाई को यहीं से पूरी करेंगे। ये देखिए, और ये जो लास्टिक वाली जगह है इनको आपस में मिलाते हुए, इसके बाद ये जो इलास्टिक का जो कपड़ा आपको दिख रहा है ना ये वाला, इसको इधर उधर दोनों तरफ फोल्ड कर लेंगे ताकि एक जगह एक मोटा कपड़ा ना हो जाए। और यहाँ पर आपको इस प्रकार से सिलाई लगा लेनी है। आप चाहें तो इंटरलॉक भी कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये है इस baby dhoti salwar का फाइनल लुक, आप देख सकते हो इस प्रकार से कंप्लीट हो चुकी है और इसमें सिर्फ इंटरलॉक और प्रेस रह गई, उसके बाद ये dhotisalwar पहनने के लिए रेडी है। तो फ्रेंड्स अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.